कैसे हो दोस्तों? एक्सीलेंट Classes की तरफ से यह है टेस्ट नंबर सिक्स। अगर आपने पिछले पाँच टेस्ट नहीं दिए हैं ज्योग्राफी के तो सेम चैनल पर आप जाकर देख सकते हैं। देखिए, आज हम डिस्कस करेंगे भारत की प्रायद्वीपीय नदियों के बारे में। तो प्रायद्वीपीय नदियों के बारे में पहले हम जान लेते हैं कि प्रायद्वीपीय भारत की नदियाँ बहुत ही पुरानी हैं, जबकि प्रायद्वीपीय भारत की तुलना में हिमालय की जो नदियाँ हैं वह बहुत ही नई अर्थात अपनी युवा अवस्था में हैं। हिमालय से निकलने वाली नदियाँ उत्तर भारत के मैदान में विसर्पण करते हुए चलती हैं और कभी-कभी विसर्प करते हुए अपना रास्ता बदल लेती हैं। आइए हम विस्तार से समझते हैं। सबसे पहले समझते हैं प्रायद्वीपीय भारत से क्या तात्पर्य है। प्रायद्वीपीय भारत भारत का वह हिस्सा है जो समुद्र से तीन ओर से घिरा हुआ है। प्रायद्वीपीय भारत बेसिकली अफ्रीकन कंटिनेंट का पार्ट है, जो कि टेथिस भूसंहिति के सिद्धांत के अनुसार अफ्रीका महाद्वीप से टूटकर अंगारा लैंड अर्थात अभी वर्तमान एशिया से जुड़ा है। यह प्रायद्वीपीय भारत बहुत ही पुराना है, जबकि हिमालय जहाँ पर है वहाँ पहले टेथिस सागर हुआ करता था और नदियों ने वहाँ पर पाट के मैदानों से काट काट कर मलबा भर दिया है और वहाँ पर उत्तर भारत का मैदान बनाया है। तो प्रायद्वीपीय भारत की नदियाँ बेसिकली पठार में बहती हैं। आइए अब सुंदरबन के डेल्टा को समझते हैं। सुंदरबन का डेल्टा गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी से बनता है। डेल्टा बेसिकली क्या होता है, नदियाँ जब पहाड़ों से बहती हैं तो वह अपने साथ अवसाद बहाकर लाती हैं और जब वह समुद्र में मिलने वाली होती हैं उस समय अपना सारा अवसाद छोड़ देती हैं, तो उससे डेल्टा का निर्माण होता है। सुंदरबन डेल्टा विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है और यह मैनग्रोव वनस्पति के लिए भी जाना जाता है। आइए शुरू करते हैं आज का हमारा quiz section. Question number one है हमारा आईएएस प्री जीएस 2009 की परीक्षा से। क्वेश्चन वन है, प्रायद्वीपीय भारत में सबसे लंबी नदी कौन सी है? हमारे पास चार ऑप्शन अवेलेबल हैं, कृष्णा, नर्मदा, गोदावरी और महानदी। आइए इस क्वेश्चन को हम मैप के माध्यम से समझते हैं। नर्मदा जो आपकी सबसे ऊपर है, भ्रंश घाटी में बहती है। ताप्ती भी भ्रंश घाटी में बहती है। गोदावरी जैसे कि आप मैप में देख रहे होंगे सबसे लंबी नदी गोदावरी है। गोदावरी नासिक से निकलकर पूर्वी घाट में बे ऑफ बंगाल, बंगाल की खाड़ी में गिरती है। गोदावरी को बूढ़ी गंगा भी कहा जाता है। So option C is right here. आते हैं क्वेश्चन नंबर दो पर। यह उत्तराखंड पीसीएस प्री 2006 का क्वेश्चन है। निम्नलिखित में से कौन सी एक नदी डेल्टा नहीं बनाती है? तो डियर एस्पायरेंट, पूर्वी घाट की नदियां डेल्टा बनाती हैं जबकि पश्चिमी घाट की नदियां डेल्टा नहीं बनाती हैं। इसका कारण यह है कि पूर्वी घाट की नदियों का ढाल अपेक्षाकृत कम है, पश्चिमी घाट की नदियां की ढाल अधिक है। पश्चिमी घाट की नदियां कौन-कौन सी हैं? नर्मदा, ताप्ती। तो राइट आंसर यहां पर क्या हो जाएगा? नर्मदा। नर्मदा अन्य नदियों से विपरीत अपनी भ्रंश घाटी में बहती है, जो कि पूरब से पश्चिम की ओर बहती है। तो right answer is here option C. आते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पर। तवा किस नदी की सहायक नदी है? Tawa river is a tributary of. MPPCS pre GS 2003 का क्वेश्चन है। इसमें हमें बताना है कि तवा किसकी सहायक नदी है। डियर एस्पायरेंट, तवा को हम लोकेटेड करते हैं इंडिया के मैप पर और यह नर्मदा की सहायक नदी है। जैसे कि मैंने उसे अंडरलाइन भी किया है, तो right answer is here option number B Narmada. Narmada से जुड़े हुए कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट जान लेते हैं। यह सरदार सरोवर परियोजना भी नर्मदा के तट पर बनाई जा रही है और जिसका जल भराव क्षेत्र कहाँ होगा? मध्य प्रदेश। तो right answer is here Narmada. आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर पर। कृष्णा नदी जल विवाद किन दो राज्यों के मध्य है? बेसिकली यह विवाद कृष्णा के वाटर यूसेज को लेकर है और यह क्वेश्चन टेक्निकली थोड़ा सा यहाँ पर गलत है, क्योंकि यह विवाद उन्नीस सौ सत्तावन से तीन राज्यों के बीच चला आ रहा है। यह विवाद कृष्णा नदी का कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और महाराष्ट्र के बीच में है और यह जल के भराव क्षेत्र, चूंकि वहां पर कुछ बांध बनाए गए हैं जो कृष्णा नदी का जल नीचे अर्थात आंध्र प्रदेश और कर्नाटका के जल को रोकते हैं, जिसके बीच यह विवाद चला रहा है। पिछले कुछ समय में यहाँ पर हड़ताल भी हुई थी जो बहुत ही ज़्यादा न्यूज़ में रही थी। आते हैं क्वेश्चन नंबर पाँच पर। निम्नलिखित में से कौन सी नदियां ज्वार नदमुख बनाती हैं? UP R O A R O G S 2017 का क्वेश्चन है। सबसे पहले हम समझते हैं ज्वार नदमुख होता क्या है। जैसे कि आप फिगर में देख रहे हैं, जो नदियां अपने समुद्र पर गिरने से पहले उनके जो मुख होता है वह सकरा होता चला जाता है। जैसे कि आप इमेज में देख पा रहे होंगे, नर्मदा नदी का मुहाना दिखाया गया है और यह मुहाना एंड में जाकर बहुत ही सकरा हो जाता है और एक कृत्रिम झील का निर्माण करता है। तो right answer is here Narmada. ज्वार नदमुख कौन सी नदी बनाती है? नर्मदा। और यह बेसिकली पश्चिमी घाट की नदियां बनाती हैं, पूर्वी घाट की नदियां बनाती हैं डेल्टा, और पश्चिमी घाट की नदियां बनाती हैं ज्वार नदमुख। क्वेश्चन नंबर सिक्स पर आते हैं। प्रायद्वीपीय भारत में निम्नलिखित कौन सी नदियों का उद्गम क्षेत्र अमरकंटक से है? आइए हम मैप के माध्यम से समझते हैं। अमरकंटक यहाँ से तीन नदियां निकलती हैं, जैसे कि आप इमेज में देख पा रहे हैं। अमरकंटक पर यहाँ से तीन नदियां निकल रही हैं, नर्मदा, महानदी और सोन। आइए हम और डिटेल्स में जानते हैं इसको। महानदी का उद्गम स्थल मैकाल पठार पर स्थित अमरकंटक पहाड़ी के निकट साहबा पहाड़ी से है। नर्मदा तथा सोन नदियों का उद्गम स्थल मैकाल पर्वतमाला से है और यह अमरकंटक में पड़ता है। गोदावरी नदी का उद्गम स्थल महाराष्ट्र के नासिक से है। So this is different. Question number seven पर आते हैं।
निम्नलिखित नदियों में किसको दक्षिण की गंगा कहा जाता है? आइए हम मैप के माध्यम से समझते हैं। दक्षिण की गंगा कावेरी नदी को कहा जाता है। यहाँ पर बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। यदि बूढ़ी गंगा पूछा जाए तो गोदावरी राइट आंसर होगा, दक्षिण की गंगा पूछा जाए तो राइट आंसर होगा यहाँ पर ऑप्शन ए कावेरी। कावेरी नदी को दक्षिण की गंगा से संबोधित किया जाता है। यह कर्नाटक के ब्रह्मगिरी पहाड़ी से निकलकर केरल, कर्नाटक और तमिलनाडु में बहती हुई बंगाल की खाड़ी में गिरती है। तो यह कितने राज्यों से बहती है? तीन राज्यों से। आते हैं क्वेश्चन नंबर एट पर। वह राज्य जिससे होकर कावेरी नदी प्रवाहित होती है। जैसे कि अभी हमने पिछले क्वेश्चन में ही मैप के माध्यम से समझा, कावेरी नदी तीन राज्यों से होकर प्रवाहित होती है। कावेरी नदी कर्नाटक के ब्रह्मपुरी पहाड़ी से निकलती है और यह केरल, कर्नाटक और तमिलनाडु में बहती हुई बंगाल की खाड़ी में गिरती है। और यह देखते पा रहे हो जैसे इमेज में, यह डेल्टा का निर्माण करती है कावेरी नदी। So option B is right here, Kerala, Karnataka और Tamil Nadu. Right answer is here option B. Kaveri नदी जो कि दक्षिण की गंगा के नाम से भी जानी जाती है। आते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन पर। दामोदर नदी किसकी सहायक नदी है? Damodari river is the tributary of. Damodar river के यहाँ पर कौन सी परियोजना बनाई गई है? डीवीसी, दामोदर वैली कॉरपोरेशन भी दामोदर नदी पर है। दामोदर नदी हुगली की सहायक नदी है। जैसे कि आप इमेज में देख पा रहे होंगे, दामोदर नदी छोटा नागपुर के पठार से निकलती है और यह नदी बंगाल का शोक भी कहा जाता है। और एक फैक्ट हम और जान लेते हैं, हुगली नदी को विश्व की सर्वाधिक विश्वासघाती नदी कहा जाता है क्योंकि इसमें बाढ़ बहुत आती है और इसकी बाढ़ अनप्रेडिक्टेड होती है। सबसे विश्वासघाती नदी कौन सी हुई? हुगली। राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर दस पर आते हैं। भारत की निम्नलिखित नदियों में से कौन को जैविक मरुस्थल कहते हैं? यह क्वेश्चन I S G S 2007 का है। दामोदर नदी में व्याप्त जल प्रदूषण के कारण इसे जैविक मरुस्थल कहा जाता है। इस नदी में इतना ज़्यादा प्रदूषण है डियर एस्पायरेंट कि यहाँ पर कोई भी जीव नहीं पाया जाता है। यह भारत की सर्वाधिक प्रदूषित नदी है। इसे बायोलॉजिकल डेजर्ट के नाम से जाना जाता है। गौरतलब है कि दामोदर नदी को बंगाल का शोक भी कहा जाता है। तो यहाँ पर दो क्वेश्चन बनते हैं दामोदर नदी पर, जैविक मरुस्थल और बंगाल का शोक। आते हैं क्वेश्चन नंबर ग्यारह पर। कौन सी नदी को बंगाल का शोक कहा जाता है? यह अभी हमने हाल में ही डिस्कस किया है। यह बीपीएससी प्री 2000 का क्वेश्चन है। बंगाल का शोक किसे कहा जाता है? दामोदर नदी को। दामोदर नदी किसकी ट्राइब्यूटरी है? हुगली नदी की। दामोदर नदी को जैविक मरुस्थल भी कहा जाता है क्योंकि ये इतनी ज़्यादा प्रदूषित हो चुकी है कि इसमें किसी भी प्रकार का जीव सर्वाइवल नहीं कर पाता है। तो इतने क्वेश्चन बनते हैं।
यहाँ पर डीबीसी अर्थात दामोदर वैली कॉरपोरेशन भी दामोदर नदी के किनारे लगाया गया है। सो दामोदर नदी के लिए इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं। दामोदर नदी झारखंड के पलामू जिले के चंदवा नामक स्थान से निकलती है। आते हैं क्वेश्चन नंबर बारह पर। निम्नलिखित में से कौन सी नदी पश्चिमी घाट से नहीं निकलती है? या I A S pre G S दो हज़ार नौ का क्वेश्चन है। कौन सी ऐसी नदी है जो पश्चिमी घाट से नहीं निकलती है? हमारे पास ऑप्शन है कृष्णा, महानदी, गोदावरी और बैगाई। आइए इन चारों ऑप्शन को हम मैप पे लोकेटेड करते हैं। आप देख पा रहे होंगे महानदी पश्चिमी घाट से नहीं निकलती है। महानदी कहाँ से निकलती है? अमरकंटक से। जैसे कि हमने पिछला क्वेश्चन किया था, अमरकंटक नामक स्थान से निकलती है और पूर्वी घाट में जाकर गिरती है। तो right answer is here option B. Amarkantak से तीन नदियाँ निकलती हैं, सोन, महानदी और नर्मदा। क्वेश्चन नंबर तेरह पर आते हैं। लेह स्थित है। यह क्वेश्चन बीपीएससी 2015 का क्वेश्चन है। लेह के बारे में जैसे कि हम बताएँ कि आर्टिकल 370 में अमेंडमेंट करके भारत की सरकार ने इसे यूटी में कन्वर्ट कर दिया गया है। और यह किसकी नदी के किनारे स्थित है? तो आइए मैप पे लोकेटेड करते हैं। यह सिंधु नदी के किनारे स्थित है। आइए सिंधु नदी को पहले हम अंडरलाइन कर लेते हैं इस मैप में। सिंधु नदी कहाँ से निकलती है? हम लोगों ने कल यह भी डिस्कस किया था। सिंधु नदी पूर्ववर्ती नदी है, यह मानसरोवर से निकलती है। जैसे कि आप मैप में देख पा रहे हैं, मैंने उसको अंडरलाइन किया है। सिंधु नदी के तट पर क्या है? लेह स्थित है। ऑप्शन सी। आते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह पर। निम्नलिखित को सुमेलित करना है। We have to matching the answer. M P P C S दो हज़ार आठ का क्वेश्चन है। इसमें बताना है कि श्रीनगर, जबलपुर, कानपुर और संबलपुर यह शहर किन नदियों के किनारे स्थित है। तो सबसे पहले श्रीनगर के झेलम के किनारे स्थित है, जबलपुर नर्मदा के किनारे स्थित है, कानपुर गंगा के किनारे और संबलपुर जो कि उड़ीसा में है यह महानदी के किनारे पर स्थित है। यह जो बड़े शहर हैं, बेसिकली जो बड़ी सिटीज होती हैं वो रिवर के किनारे ही बसाई जाती हैं। तो यहाँ पर एक क्वेश्चन नदियों और नगरों से रिलेटेड है। आते हैं क्वेश्चन नंबर पंद्रह पर। निम्न नदी बेसिन में किसका क्षेत्रफल सबसे अधिक है? बेसिन से मतलब है नदी का वह भाग जहाँ वर्षा अथवा पिघलती हुई बर्फ का पानी नदियाँ, नहरों या नालों से बहकर एक ही स्थान पर कलेक्ट हो जाता है। उस स्थान में या तो एक बड़ी नदी पानी के जल संभर क्षेत्र निकलती है, अर्थात जैसे हम जानते हैं कोई बड़ी नदी होती है तो आसपास के छोटे-छोटे नाले, नहर, नदियाँ सब उसमें आकर मिल जाती हैं और वह उसके द्रोणी अथवा जल भरण क्षेत्र या बेसिन कहलाता है। यहाँ पर गोदावरी नदी का जल ग्रहण क्षेत्र सबसे ज्यादा है। गोदावरी को बूढ़ी गंगा के नाम से भी जाना जाता है। क्वेश्चन नंबर सोलह पर आते हैं। मचकुंड और इंद्रावती नदियाँ निकलती हैं। यह बीपीएससी प्री जीएस 2003 का क्वेश्चन है, बिहार पब्लिक सर्विस कमीशन का, और हमें यह बताना है कि मचकुंड और इंद्रावती नामक नदियाँ कहाँ से निकलती हैं।
महेंद्रगिरी से, अमरकंटक से। So right answer is here Mahendragiri पर्वत। महेंद्रगिरी पर्वत से मचकुंड और इंद्रावती नामक नदियाँ निकलती हैं। बीपीएससी का क्वेश्चन है, आपको कमेंट सेक्शन में यह बताना है महेंद्रगिरी पर्वत किस राज्य में लोकेटेड है, किस राज्य में महेंद्रगिरी पर्वत स्थित है। बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, आप कमेंट सेक्शन में इसका आंसर बताइए। क्वेश्चन नंबर सत्रह पर आते हैं। भारत की नदियाँ प्रमुख रूप से अपवाह तंत्र रखती हैं। अपवाह तंत्र से मतलब है कि नदियों का फ्लो सिस्टम किस प्रकार से है। अरी मीन्स एरियल, खंडित मतलब डिस्ट्रीब्यूटेड, वृक्षनुमा लाइक ट्री या जालीदार लाइक नेट। तो राइट आंसर है वृक्षनुमा। वृक्षों में जिस प्रकार से डालियाँ होती हैं, शाखाएँ होती हैं, भारत की नदियों का अफवाह सिस्टम अर्थात flow system like a tree. So right answer is here option C. यह यूपीपीसीएस मेंस जीएस 2000 का क्वेश्चन है। भारत की नदियों का अपवाह तंत्र है वृक्षनुमा। आते हैं क्वेश्चन नंबर 18 पर। प्रायद्वीपीय भारत की नदियों में कौन सी सबसे लंबी नदी है? यहाँ पर हमें सबसे लंबी नदी बतानी है, कहाँ की? पेनिनसुलर रिवर अर्थात प्रायद्वीपीय भारत की। यह यूपीपीसीएस जीएस 2018 का क्वेश्चन है। इसमें हमें भारत की प्रायद्वीपीय नदी सबसे लंबी बतानी है। देखिए मैप में सबसे लंबी नदी यहाँ पर गोदावरी रिवर है, जिसे बूढ़ी गंगा के नाम से भी जाना जाता है, और यह नासिक से निकलकर बे ऑफ बंगाल में जाकर गिरती है। तो right answer is here option C. यहाँ पर एक क्वेश्चन और बनता है, पश्चिमी घाट से कौन सी नदी नहीं निकलती है? महानदी। महानदी निकलती है अमरकंटक से। क्वेश्चन नंबर 19 पर आते हैं। भारत का सबसे बड़ा जलप्रपात जोग जलप्रपात किस नदी पर है? भारत का सबसे ऊँचा जलप्रपात जो कि 271 मीटर ऊँचा है, कर्नाटक की शरावती नदी पर लोकेटेड है। Option A is correct here. आइए और फैक्ट जान लेते हैं। पश्चिमी तट पर जो बहने वाली नदियाँ हैं वह बहुत ही अधिक प्रपाती हैं, अर्थात ये नदियाँ बहुत ही तीव्र ढाल से बहती हैं और प्राकृतिक जलप्रपातों का निर्माण करती हैं। कुंचिकल जलप्रपात भारत का सर्वाधिक ऊंचाई पर स्थित जलप्रपात है, तो यहाँ कंफ्यूज नहीं होना है। अगर सबसे ज्यादा ऊंचाई वाला पूछा जाए तो कुंचिकल होगा। क्वेश्चन नंबर 20 पर आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी भूमि बंधित नदी है? लैंडलॉक रिवर कौन सी है, अर्थात जो नदी समुद्र में जाकर नहीं गिरती है, तो वह कौन सी नदी है? Option A Tapti, option B Krishna, option C Luni, option D Narmada. तो ताप्ती और नर्मदा तो यहाँ पर गलत हो जाएगा क्योंकि यह तो पश्चिमी घाट में गिरती है। लूनी नदी इज करेक्ट. लूनी नदी समुद्र तक नहीं पहुँच पाती है, यह समुद्र से पहले ही कच्छ के रण में विलीन हो जाती है, यह दलदल का निर्माण करती है। तो right answer is here option C Luni नदी।
सह्याद्री की नदियाँ सह्याद्री तक पश्चिमी घाट की नदियाँ तीव्र वेग से बहती हैं। आते हैं आज के लकी क्वेश्चन पर। नासिक का कुंभ किस नदी के किनारे होता है? यह यूपीपीसीएस प्रीवियस ईयर 2010 का क्वेश्चन है। आपको यह बताना है नासिक का कुंभ मेला किस नदी के किनारे आयोजित होता है। और हमारे पिछले क्विजों के राइट आंसर देने वाले जो कंसिस्टेंट हैं वह सोनू कुमार, नेहा कुशवाहा और भी स्टूडेंट जो कंसिस्टेंटली काफ़ी अच्छी प्रिपरेशन कर रहे हैं और लगातार करेक्ट आंसर दे रहे हैं। तो इसी तरह आप लोग अपनी अच्छी तैयारी बनाए रखिए, कमेंट सेक्शन में कमेंट करते रहिए ताकि हमें भी उससे पता चले कि आप हमारे साथ इंटरेक्शन कर रहे हैं। Thank you for watching, have a awesome day. आपको कल फिर मैं इसका पार्ट नंबर सेवन प्रोवाइड कराऊंगा, तो इसे अधिक से अधिक दोस्तों तक शेयर करिए और ये मानिए कि इससे अच्छा कंटेंट आपको फ्री में नहीं मिलेगा। मैं आपको बेस्ट कंटेंट ला कर देता हूँ, पिछले सालों के बहुत अच्छे क्वेश्चन डिस्कस करता हूँ जिससे आपके आने वाली परीक्षाओं में हेल्प मिलेगी। Thank you for here, thank you, like.